प्रवर प्लांट एक बहुत ही खूबसूरत सा बड़े बड़े लेस वाला डीब क्रीन किलर का प्लांट जो कि बहुत ही खूबसूरत एक डेकॉर पीज भी है है《 कराईगाइज आज हम बात करने वाले हैं आपसाभी का स्वागत है मेरे चैनल कर अंचbles की हिरता बात करमें था ठोब मेरे पास ब्लैक रबर प्लैंट है जिसकी जो बत्तियां होती है वो दीप ग्रीन क्लिर्टी और पीछे की तरफ से परगंडी क्लिर्टी होती है विछे की निर्ष में आफिकर 36 25 यह यह झ्यक्राँ कर दिज्याता थे जिसने इसे पर्चेश किया है उत्यान प्लाइज भी टैप शकीर मैं जाते हैं अगर देकोर पीस रहां चाहते हैं तो यह बहुत बैस्ट पक्शन है जैसे देख सकते हैं जैसे ब्लैक कर्फ ट्री में है वात अगलर कर वुटते हैं जैसे ज्याइस किंक हो गया वाय फेगत वाहिए और एक लाइट ग्रीन ग्रील्ड लग्र घृतता है तो बहुत साले संग तो इसकी बड़ी बड़ी पत्तियां और पिछे के तरफ से बर्गंडी कर बहुत ही खुबसरत लोग देता है और यह सिर्फ वर्टिकल ग्रोह ही करते हैं अगर आप चाहते हैं कि इसकी ब्रांचेस और ग्रोह करें तो इसको उपर की तरफ से हम कट करेंगे यहां से नहीं पत से इस तरीके से नहीं ब्रांचेस ग्रोह कर जाएंगे और आपका जो रबर चुए वो बुशी जासा हो जाएगा एक अच्छा कई ब्रांचेस के साथ में आपका रबर ब्रांट हो जाएगा लेकिन मैं जब यह प्लांट कर ले आई थी तो यह काफी बड़ा हो चुका था रबर कियां यहां पे देख सकते हैं कि अश्तलї में से लिंगे। भर पर ती इसे लेकर रही थी तो मैं ने इसे एंडिन ब्रांट है। यही एक घ्र पर रख तीया था сथा जो जो यह जो बिलकुल धिहान से डाला था देख से कर अभी भी हुए वही पर हमो सब सब्सक्राइब दहान कि प्रत्चे जका जिए कुछ चाहिये होती है निकर डरेक्ट सथा था होती है शबस्क्न फरी जो फ्या शबएक्स तो चाहिये होती है यह सिंहा हो फिंहे है और भरोथ छिम offers्यों सकंभ कूध शबस्थ थे होती हैर्ण को घर चाहिए ऑस प्यां होड़ीं अरिको सप्टिफ फ्ट्राइ तो की बातरकु बड़ी पड़ी और बहुत ही ग्लॉसी सा शाइन देती है जो कि आपके घर में बहुत ही उपसुरा सा टच देगा की है लेकिन अफसोस मेरे घर पे मेरे जो लिविंग एरिया था वहार पी दूपिकने नहीं आ रही ती जिसके विज़ा से इसके लिट्स छड़ने लगे थे तो मैंने इसे अपने एंट्रीडेट की तरफ में से रखा जो कि पूरी तरह शेटर है और नाव इस काई बहुत ही अच्छा थाम कर रहा है कोई दिक्कत नहीं है तब से बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है इसमें आपको सिर्फ पानी का ध्यान रखना है और खात का से ज प्लस में इसमें एक महिने में एक बार जो हमारा फर्टिलाइजर होता है वो डालते हूं वो भी जो हमारा और्गेनिक फर्टिलाइजर होता है जो नर्सरी में हमको मिल जाता है पैकेट्स में अबलेबल हो जाता है वो डालते हूं यह तो आप केला जो होता है केले के चिंक और उसका पेस्टेस में दालिजे, वो भी कर सकते हैं और पानी देने के लिए हाला कि वेपसाइट्स में इक लिखा है कि आपको तीन से चाहर हफते में एक पानी देना है लेकिन अगरिंट टू मी मैंने इतना इसे ध्यान दिया है मुझे लगता है कि इसे हफते में दो बार गन्हें को बहुंत रहें बहुत सही रहेंगा दियाने पहरे कि बहुत ज्यादा की नहीं होना चाहि chi Williams मेरे लिए बहुत प्रूब्सशर से लिक देता है अगर आपके पास नहीं है तो जल्दी बइसे बाई कर लिजए बहुत ही खूबसर्त लिके देरें आप इसे वर इसे सपोट की नीट होती है क्योंकि वर्टिकल ग्रोग करता है तो इसके सपोट के लिए अभी तो मैंने कुछ नहीं लगाया इसमें नहीं नहीं लगाले अपर निकिन शायद थोड़ा सा और बढ़ा होगा तो इसमें सपोट लगाना पड़ेगा और अगर आप चाह को जलते है कि आपका रबर्ट्री की चलती पूझका जब की आप की जुचे यह मेरा अग्षों नहीं करता है लेकिन अगर जाते हैं कि अथे तो आप इसे जो सुबह की दूइप होती है उस समय से दूप में रखें आफ्टरों के बार्ट की दूपी से लगा है तो दूप से जल्दी ग्रोथ इसकी थोड़ी फास्ट हो जाएंगी अगर इसकी जड़े की तरफ से बहार नेकलने लगते हैं तो अगर नीड है रिपोटिंग की तो एक से दो इंच बड़ा पॉटली ने जो भी आप पॉट यूज कर रहे हैं तो आपकी जड़ों को इसकी जड़े हैं उसको भी स्पेस्में जाएगा बढ़ने के लिए और आप प्लाइट को वैसे तो इसे बहुत जलती रिपोर्टिंग की जड़ब नहीं पड़ती है कंस्कामिट साल वर तो लगेंगे साल से टेड़ साल में आपको रिपोर्ट करने की जड़ब पर दो भी मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेजे साथी पैल साथ ही इसमें फंगस या कीडे बगरा नहीं लगते हैं और कभी कबर अगर मालीज आपको वाइट फंगस लिखें इसमें तो नी बॉइट का स्प्रेड कर सकते हैं हाला कि अभी तक से मेरे रबर प्लंट में मुझे ऐसी को प्रोग्रम फेस नहीं किये मैंने कभी भी इसमें तीरे या फंगस वगेरा नहीं लगते हैं तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कामेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा साथ ही मेरे चैनल को लाइक श हुआ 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 है